Hello friend, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ share कर रही हूँ suji ke laddoo की रेसिपी। दिवाली आ रही है तो हम बाज़ार से मिठाइयाँ ख़रीदते हैं, इसकी बजाय हम घर में ही बहुत ही टेस्टी, सॉफ्ट, एकदम मुंह में घुल जाने वाले suji ke laddoo घर में ही तैयार करेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म कर लेंगे, उसमें डालेंगे दो चम्मच घी। घी को गर्म हो जाने देंगे और अब हम लेंगे कुछ ड्राई फ्रूट। तो आप अपनी पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। मैंने इसमें बादाम, किशमिश और थोड़े से पिस्ता लिए हैं। और जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाए, सिक जाए, तो हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्राई हो चुके थे तो हमने इन्हें निकाल लिया है। उसी कढ़ाई में दो चम्मच और घी डाल के हम सूजी डालेंगे। तो मैंने इसके लिए बारीक वाली सूजी ली है और मैं इसके लिए डेढ़ कप सूजी का यूज़ कर रही हूँ। आप किसी भी कप या कटोरी से नाप ले सकते हैं। और इसे लगातार चलाते हुए हमें भूनना है बिल्कुल स्लिम आंच पर। सूजी को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है, क्योंकि अगर कलर चेंज हो जाएगा तो लड्डू देखने में उतने सुंदर नहीं लगेंगे। बस इतना ही भूनना है कि सूजी का कच्चापन निकल जाए। तो ये देखिए सूजी भून चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक थाली में और ठंडा कर लेंगे। जब ये हल्की ठंडी हो जाए, हल्की सी ही गुनगुनी हो, तो हम इसमें डालेंगे मावा। मावा की मात्रा आप कम ज़्यादा अपने अनुसार रख सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप बूरा। आप इसकी जगह पिसी हुई चीनी ले सकते हैं। जितनी हमने सूजी ली थी उतना ही हमें बूरा लेना है। और इसमें इलायची पाउडर, साथ ही हमने जो ड्राई फ्रूट रोस्ट करके रखे थे उन्हें डाल देंगे और सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे घी। घी डालने से ये लड्डू और भी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, अंदर से बढ़िया सॉफ्ट। तो इसमें मैंने गर्म करके तीन चार चम्मच घी और डाल दिया है और गर्म घी डालने से ये बहुत ही आसानी से बंध जाते हैं। तो इसे बस मिक्स करेंगे और इससे लड्डू बनाना शुरू करेंगे। तो आप अपनी पसंद के अनुसार छोटे बड़े जैसे पसंद करें वैसे लड्डू बना सकते हैं। तो मैंने एक लड्डू बना के तैयार किया है। इसी तरीके से बाकी के लड्डू भी आसान तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो, ये रेसिपी पसंद आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और इस दिवाली आप भी इस टेस्टी टेस्टी लड्डू को ज़रूर बना के तैयार करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।